Hello good morning to all class fifth A और बी के बच्चे। ये वीडियो हम उन्हीं के लिए भेज रहे हैं। बच्चों, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था पार्ट तीन, सारस और कूंज। इसको हमने आपको क्लास में भी पढ़ाया। एक बार फिर आपको हम ऑनलाइन जो हमारा ये वीडियो का सिलसिला है, उसके आधार पर भी हम आपको पढ़ा चुके हैं, समझाया है, ठीक है। अब भाग तीन है और पेज नंबर है हमारा बाईस, ट्वेंटी टू पेज नंबर पर इसके प्रश्न उत्तर है। आप लोगों से गुजारिश है कि आप अपने घर पर ही रहकर जितने भी हमारे ये विंटर असाइनमेंट है, विंटर वेकेशन का होमवर्क वगैरह, ठीक है, इनको आप अच्छी तरह से करते रहिए, इनको पढ़ते रहिए, ठीक है ना, इनको अच्छी तरह से याद भी करना है, रीड करना है, और जितने भी काम आपको दिए गए हैं हर विषय के, हर सब्जेक्ट के, उनको आप बहुत ही अच्छे और नीट एंड क्लीन उनको अपनी कॉपियों पे या एक बड़े जो बड़ा रजिस्टर है आप उस पर एक साथ कीजिए या अलग अलग कॉपियों पे कीजिए, वो आप अपने हिसाब से करते रहिए, ठीक है। और जो ये वीडियो हम आपको भेज रहे हैं हर क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप पर, तो वहाँ भी मिल जाएगा आपको, और हमारा जो स्कूल का जो यूट्यूब चैनल है वहाँ से भी इसे आप हासिल कर सकते हो, उसके आधार पर आप वहाँ अपनी पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। तो पार्ट तीन है हमारा सारस और कूंज, क्लास फिफ्थ ए और बी के बच्चे, भाग तीन, पेज नंबर है ट्वेंटी टू। इसके हम आपको प्रश्न उत्तर देने जा रहे हैं। तो सारस और कूंज में पहला सवाल है कि सारस कहाँ घूमते रहते हैं। लेखक ने कहा है कि सारस कहाँ घूमते हैं, क्या करते हैं ये। तो इसका उत्तर है <clears throat> सारस खेतों में या दलदली जगहों, नदियों, तालाबों, बाग बगीचों में घूमते रहते हैं। दूसरा सवाल है, हमारे देश में कितने तरह के सारस पाए जाते हैं। आपने पढ़ा है ये पाठ। हमारे भारत में, ठीक है ना, आ, कितने प्रकार के सारस मिलते हैं, कितने प्रकार के सारस पाए जाते हैं। तो हमारे देश भारत में तीन प्रकार के, तीन तरह के सारस यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद एक अगला इसमें एक सवाल आता है कि सारस जो है वो क्या खाते हैं, ठीक है ना, उनका खान पान क्या है। तो इसका उत्तर है सारस नदी, तालाबों और दलदल में उगने वाले वनस्पतियां, कंदमूल जो जंगली फल फ्रूट होते हैं, कीड़े मकोड़े, मेंढक आदि खाते हैं। चौथा सवाल है, सारस और कूंज को आप कैसे पहचान सकते हो। सारस और कूंज में क्या अंतर है, कैसे पहचानेंगे कि ये सारस है और ये कूंज पक्षी है। इसका उत्तर है, सारस की गर्दन, सिर और पैर लाल रंग।